आपने एक स्टॉक का रिसर्च किया है और आपको ऐसा लगता है कि एक स्टॉक जो है वो आने वाले दिनों में ऊपर जाने वाला है, तो वहाँ पे आपको कॉल बाय करना चाहिए या फिर आपको पुट सेल करना चाहिए। इसी के बारे में आज डिटेल चर्चा करेंगे, तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहली बात, जब भी आप कॉल बाय करते हो तो वहाँ पे आपको प्रीमियम जो है वो आपको पे करना पड़ता है और उसके बाद आपको वो ऑप्शन मिलता है। जहाँ पे आप कोई भी ऑप्शन सेल करते हो, फिर वो चाहे कॉल ऑप्शन हो या फिर पुट ऑप्शन, तब आपको जो है मार्जिन तो ज़्यादा लगता ही है, लेकिन उसके साथ साथ कुछ अमाउंट आपको एज अ प्रीमियम रिसीव भी होता है। तो ये दोनों में एक बेसिक डिफरेंस रहता है। जब भी आप कॉल बाय करते हो तो आपको कैपिटल कम लगता है, लेकिन जब भी आप पुट सेल करोगे तब आपको कैपिटल की रिक्वायरमेंट जो है वो थोड़ी ज़्यादा होगी। दूसरी अगर यहाँ पे हम एक चीज़ देखें तो बेसिकली यहाँ पे आप लोग प्रॉफिट कैसे बनाते हो, तो सबसे पहली बात, जब भी आप किसी स्टॉक का जो है कॉल बाय करते हो तो उसके बाद जो अंडरलाइंग एसेट है यानी कि जो स्टॉक की प्राइस है वो अगर ऊपर जाती है तो कॉल की भी प्राइस जो है वो ऊपर जाती है और आपको प्रॉफिट होता है। उसी तरह अगर आपने पुट सेल किया है तो पुट सेल करने के बाद आपको जैसे लगता है कि जो अंडरलाइंग एसेट है या फिर स्टॉक है उसकी प्राइस ऊपर जाने वाली, तो जैसे ही स्टॉक की प्राइस ऊपर जाती है पुट ऑप्शन की जो प्राइस होती है वो नीचे जाती है और उससे आपको प्रॉफिट होता होता है। क्यों? क्योंकि आपने जो पुट ऑप्शन है वो शॉर्ट सेल किया है, यानी कि आपने उसको पहले सेल किया है, तो जैसे ही उसकी प्राइस कम होती जाएगी वैसे वैसे आपको प्रॉफिट होता जाएगा। तो ये दोनों सिचुएशन में एक बेसिकली आप प्रॉफिट कैसे बनाते हो उसका आइडिया आपको यहाँ से आ जाएगा। अभी इसके बाद तीन इंपॉर्टेंट फैक्टर आपको देखने होते हैं, उसके बिहाफ पे आप डिसाइड कर सकते हो कि आपको कॉल बाय करना है या फिर आपको पुट सेल करना है। कौन से है वो तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें? तो सबसे पहली चीज़ होती है डेल्टा, उसके बाद होता है वेगा और सबसे आखिर में होता है थीटा। और ये आपको सुनने में हो सकता है कि शायद थोड़ा डिफिकल्ट लग रहा हो या फिर मैथमेटिक्स लग रहा हो, लेकिन समझने में ये बिल्कुल भी आसान है। हम एक एक करके इसको देखेंगे। सबसे पहले हम लोग देखेंगे डेल्टा। तो डेल्टा का मतलब क्या होता है? तो डेल्टा का सिंपल मतलब ये होता है कि कोई भी अंडरलाइंग जो एसेट है ऑप्शन का, तो वो अगर बढ़ता है एक्स अमाउंट से तो आपके ऑप्शन की प्राइस कितनी बढ़ती है या फिर घटती है, तो इन दोनों का जो कोरिलेशन रहता है इसको कहा जाता है डेल्टा। सिंपल भाषा में देखते हैं कि कोई आपको जो स्टॉक है वो जो है 120 से गिर रहा है, गिर रहा है, गिर रहा है, अभी 100 रुपये पे आके वो स्टॉक खड़ा है और आपको लगता है कि 100 रुपये का 100 के प्राइस का जो सपोर्ट है वो काफ़ी अच्छा है और यहाँ से स्टॉक वापस ऊपर जाके 120 का जो लेवल है वो टच कर सकता है। तो यहाँ पे अगर आप आपको लगता है कि फर्स्ट यहाँ पे जो ग्रोथ आएगा वो 10% का आएगा, यानी कि जो 100 रुपीज़ का स्टॉक है वो 110 रुपीज़ पे जा सकता है, ऐसे आपको लगता है। तो यहाँ पे समझो आपने 100 रुपीज़ का जो कॉल ऑप्शन है वो बाय किया, वो आपको मिल रहा है 15 रुपीज़ पे।
तो अगर वो फिफ्टीन रुपीज़ पे मिल रहा है तो आपको कैलकुलेशन क्या कर रहा है कि आपके पास सौ रुपये स्टॉक की प्राइस है, अंडरलाइंग प्राइस है, राइट, और उसके ऊपर आप ऑप्शन कितने रुपीज़ का बाय कर रहे हो, फिफ्टीन रुपीज़ का। लेकिन यहाँ पे अपसाइड आपको कितनी लग रही है, सिर्फ दस रुपये की। तो अगर आप जो भी आपका ऑप्शन का प्राइस है वो आपको स्टॉक के प्राइस में ऐड करना है, तो यहाँ पे ऑप्शन की प्राइस कितनी है, फिफ्टीन रुपीज़, और आपके स्टॉक की प्राइस कितनी है, हंड्रेड रुपीज़। तो हंड्रेड प्लस फिफ्टीन आपका कितना हुआ, हंड्रेड एंड फिफ्टीन। लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम ये है कि आपको अपसाइड सिर्फ दस रुपये की लग रही है, तो यहाँ पे आप कॉल बाय करके पैसे नहीं बना सकते हो। तो इस सिचुएशन में आपको क्या करना है, इस सिचुएशन में बेटर है कि आप पुट सेल करो, ना कि कॉल बाय करो। तो ये हो गया डेल्टा का स्टडी। आई होप आपको समझ में आया होगा। यहाँ से हम आगे का एक पॉइंट लेते हैं जो है वेगा। तो वेगा क्या होता है ये हम देखते हैं। तो वेगा का सिंपल मतलब ये होता है कि वॉलेटिलिटी कितनी है। तो वॉलेटिलिटी अगर ज़्यादा होगी तो ऑप्शन की जो प्राइस है वो भी ज़्यादा होगी, और जैसे ही वॉलेटिलिटी कम होती जाएगी आपका जो ऑप्शन का जो प्राइस है वो भी कम होता जाएगा। अंडरलाइंग एसेट जो है, अंडरलाइंग स्टॉक जो है वो भले ही आपका स्टेबल हो, लेकिन अगर वॉलेटिलिटी बढ़ रही है तो ऑप्शन की प्राइस भी बढ़ेगी, और अगर वॉलेटिलिटी कम हो रही है तो ऑप्शन की प्राइस जो है वो कम होगी। तो यहाँ पे सिंपल वेगा समझना काफ़ी सिंपल है। तो वेगा में क्या है कि अगर जब आप ऑप्शन में ट्रेड करने जा रहे हो तब अगर वॉलेटिलिटी आपको लग रहा है कि काफ़ी हाई है, मतलब इससे ऊपर जो है वॉलेटिलिटी ज़्यादा नहीं जा सकती या फिर बिल्कुल भी नहीं जा सकती, तो उस सिचुएशन में आपको सिंपली क्या करना है, जाके पुट सेल करना है। क्यों? क्योंकि आपको लग रहा है कि वॉलेटिलिटी हाईएस्ट लेवल पे है, तो वॉलेटिलिटी अगर हाईएस्ट है तो यहाँ से मतलब कम ही होने वाली है। तो जैसे जैसे कम होती जाएगी ऑप्शन की प्राइस कम होती जाएगी। तो यहाँ पे अगर आप पुट सेल करते हो और अगर आपके हिसाब से वॉलेटिलिटी कम होती जाती है तो इमीडिएटली आपके जो प्रॉफिट्स हैं वो शुरू हो जाएंगे। वॉलेटिलिटी आपको काउंट कैसे करनी है, तो हिस्टोरिकल आपको जो वॉलेटिलिटी का जो डेटा है वो आपको मिल जाता है आपके चार्ट्स पे, या फिर आप N S E B S E के वेबसाइट पे भी आपको मिल जाता है। और इम्प्लाइड वॉलेटिलिटी जो है वो आपको रियल टाइम में जो है वो देखने को मिलती है। ऑप्शन चेन में भी आप देख सकते हो या फिर आपके चार्ट्स पे भी आप लोग जो है वो देख सकते हो। तो वो एक सिंपल चीज़ है कि अगर वॉलेटिलिटी हाई है तो आपको पुट सेल करना है, और उसके बाद जैसे ही वॉलेटिलिटी कम हो जाएगी ऑप्शन की प्राइस नीचे आएगी तो आपको वो जो बीच का डिफरेंस रहेगा वो आपका प्रॉफिट रहेगा। इसके बिल्कुल अपोजिट अगर वॉलेटिलिटी कम है और इसके बाद आपको लग रहा है कि वॉलेटिलिटी बहुत बढ़ेगी, समझो क्वार्टरली रिजल्ट आ रहा है या फिर कंपनी में कोई न्यूज़ आने वाली है, कोई भी बात हो, तो यहाँ से उसके बाद जो है आपका, आपको लगता है कि वॉलेटिलिटी इस स्टॉक में या फिर इस ऑप्शन में बढ़ने वाली है, तो उस वक्त आपको जाके कॉल ऑप्शन जो है वो बाय करना है, क्योंकि जैसे ही वॉलेटिलिटी बढ़ेगी तो ऑप्शन का जो प्राइस है वो बढ़ेगा और इमीडिएटली आपको उसमें जो है वो प्रॉफिट हो जाएगा। तो ये हो गया वेगा। तो वेगा को आपको ऐसे प्ले करना है। सबसे आखिर में हम देखते हैं कि थीटा, और थीटा में आपको क्या देखना है और कैसे ट्रेड करना है। तो थीटा मतलब क्या होता है कि कोई भी ऑप्शन आपने बाय किया है या फिर सेल किया है, जो भी आपका बीच में टाइम जा रहा है तो उस टाइम के हिसाब से आपके ऑप्शन की प्राइस कितनी कम हो रही है उसको कहा जाता है थीटा। इसका सिंपल मीनिंग ये है कि आपको थीटा देखना है मतलब क्या करना है। तो सिंपल चीज़ है, अगर एक्सपायरी दूर है, मतलब अगर आप देख रहे हो कि अभी मार्च का महीना शुरू हुआ है और अगर आप मंथली एक्सपायरी का कोई भी ऑप्शन देख रहे हो तो वहाँ पे अगर आपकी एक्सपायरी अभी दूर है, अभी आप सिर्फ 2-3 तारीख पे हो और एक्सपायरी जो है 25-26 तारीख को है, तो उस सिचुएशन में आपको जो है कॉल बाय करना है। लेकिन अगर आप एक्सपायरी के नज़दीक हो, मतलब अभी 22-23 तारीख है और 25 तारीख को अगर एक्सपायरी है, तो उस सिचुएशन में बेटर रहेगा कि आप जो है ऑप्शन सेल करो, यानी कि पुट ऑप्शन जो है वो आप सेल करो, क्योंकि ज़्यादातर एक्सपायरी पे ऐसा ही होता है कि जो भी ऑप्शंस रहते हैं वो ज़्यादातर 5 पैसा या फिर 0 पैसे पे जाके क्लोज हो जाते हैं। तो अगर आप एक्सपायरी के नज़दीक हो तो आपको ऑप्शन सेल करना है, लेकिन जितने आप एक्सपायरी से दूर हो, यानी कि महीने के या फिर वीक की वीकली एक्सपायरी के अगर आप स्टार्ट में हो तो वहाँ पे आपको जो है ऑप्शन बाय करना है। तो एक्सपायरी से दूर हो तो ऑप्शन बाय कर लो, एक्सपायरी के नज़दीक हो तो जाके आप पुट जो है वो सेल कर सकते हो, या फिर जो भी ऑप्शन है आप जो है वो सेल कर सकते हो। यहाँ पे ये तीनों चीज़ें अकाउंट में लेके ही आपको ट्रेड करना है। आप सिर्फ थीटा देख के, सिर्फ वेगा देख के या सिर्फ डेल्टा देख के आपको ट्रेड नहीं करना है। ये तीनों ही चीज़ें आपको देखनी है, उसके हिसाब से ही आपको ट्रेड लेना है। अगर आप इनमें से कोई भी एक चीज़ फॉलो करोगे और बाकी की चीज़ें अगर आप नहीं देखोगे तो आपके लॉस के जो चांसेस हैं वो ज़्यादा है, वो लॉस आपको ज़्यादा हो सकता है। तो इन तीन चीज़ें आपको देखना है और उसके बाद ही आपको ट्रेड लेना है। शुरू में हो सकता है कि आपको डिफ़िकल्टी लगे, लेकिन एक बार आपने एक दो हफ्ते कंटिन्यूसली ये तीनों चीज़ों का आपने अगर स्टडी किया तो आपको जो है इसमें आप इसमें यूज टू हो जाओगे और जैसे जैसे दिन जाते जाएंगे आपको ये चीज़ें सिंपली एक ग्लांस में भी आपको समझ में आती जाएगी। शुरुआत में अगर जो भी आपको डिफ़िकल्टी आती है उससे फेडअप मत होना, एक दो हफ्ते कंटिन्यू ये स्टडी देखते रहना, चाहे आप ट्रेड ना भी करो लेकिन आप ये तीनों चीज़ें डेली देखते रहना। इसके बाद आप यूज टू हो जाओगे और आपको यहाँ से ट्रेड करना ईजी हो जाएगा। लेकिन एक बात हमेशा याद रखना, ऑप्शन में ट्रेडिंग करना ये काफ़ी हाई रिस्क जो है एक्टिविटी है। तो आपका जो भी stockmarket में आप कैपिटल ला रहे हो, मेरा हमेशा सजेशन रहता है कि उसका लेस देन ट्वेंटी परसेंट आपका ऑप्शन ट्रेडिंग में होना चाहिए। यानी कि अगर आप एक लाख रुपए लेके stockmarket में आ रहे हो तो सिर्फ आपको ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज़ से ही ऑप्शन ट्रेडिंग करनी चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं करनी चाहिए, क्योंकि यहाँ पे जो है लॉसेस के चांसेस जो है वो काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो सोच समझ के और अपना रिस्क एपेटाइट समझ के ही यहाँ पे ट्रेड कीजिए। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए और आपके ट्रेडिंग के रिगार्डिंग और या फिर investing के रिगार्डिंग कोई भी क्वेश्चन हो तो नीचे कमेंट में ज़रूर मेंशन कीजिए। हम आने वाले वीडियोस में आपके क्वेश्चन आंसर करने की ज़रूर कोशिश करेंगे। Thank you so much.